दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत बड़ी जॉब ओपनिंग लेकर आया हूँ। HDFC ने टेलर जो जॉब होती है उसके लिए जॉब ओपनिंग निकाली है और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा क्या जॉब रोल है ये, क्या eligibility criteria होता है, क्या interview questions आपसे पूछ सकते हैं, कौन सी लोकेशंस के लिए ये जॉब अवेलेबल है, आप कैसे अप्लाई कर सकते हो इस जॉब के लिए, और आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, मैं आपको सैलरी भी बताऊंगा। दोस्तों, मैं हूं ईशान शर्मा और अगर आपको सेल्स और कस्टमर वाली जॉब Interviews के लिए प्रिपेयर करना है तो आप Able Jobs app Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो, HDFC एक बहुत बड़ा बैंक है इंडिया में और इन्होंने जो जॉब ओपनिंग निकाली है ये है फॉर टेलर और अब वेलकम डेस्क जॉब भी बोलते हैं इसको। इसमें आपका बेसिक जॉब रोल होगा, जो भी कस्टमर आते हैं ट्रांजैक्शंस करने के लिए और जो भी डिपॉजिट करा, कराने आते हैं या फिर कोई कोई चेक है उसको कैश कराने आते हैं, तो ये सब आप हैंडल कर रहे होंगे। और जो भी कस्टमर्स के जो भी क्वेरीज हैं, जो भी डाउट्स हैं रिलेटेड टू बैंकिंग अकाउंट्स, जो उनके बैंक अकाउंट्स हैं उनसे रिलेटेड जो भी डाउट्स हैं उनके, वो आप उनको रिजॉल्व कर रहे होंगे। और जो भी बैंक के जो एडिशनल सर्विसेज हैं, जो भी उनके प्रोडक्ट्स हैं, वो आप उनको पिच कर रहे होंगे, उनको सेल करने की कोशिश कर रहे होंगे। ये आपका जॉब रोल होता है। उसके बाद आप बेसिकली जो भी नॉन कैश ट्रांजैक्शंस होते हैं, जैसे कि मनी ट्रांसफ़र हो गया, कोई एक बैंक से दूसरे बैंक में जो मनी ट्रांसफ़र होता है उसकी जो प्रोसेस होती है वो प्रोसेस को आप देख रहे होंगे, उसको आप मैनेज कर रहे होंगे। ऑल्सो दोस्तों, at the beginning of the day and at the end of the day, जब ऑफिस खुलता है और जब बंद होता है, तब आप जो भी कैश डिपॉजिटेड है बैंक में उसको वो आप कैलकुलेट कर रहे होंगे, उसको काउंट कर रहे होंगे, जस्ट टू मेक श्योर कि सारे कैलकुलेशन सही हैं एंड उसको फिर आप सेफली लॉकर में रख रहे होंगे बैंक के। तो ये बेसिक जॉब रोल होता है एज अ Bank Teller. अब देखते हैं कि इसमें आपका क्या लोकेशन में ये जॉब अवेलेबल है। तो ये जॉब जो है बेसिकली Bangalore में है, ये जॉब Delhi में है, गुड़गांव के लिए है और मथुरा जैसे दूसरे यूपी के जो टीयर टू टीयर थ्री सिटीज़ हैं वहाँ पर भी ये जॉब अवेलेबल है। तो अगर आप इन लोकेशंस में रहते हो तो आप इस जॉब रोल के लिए डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हो HDFC में। आप देख लेते हैं दोस्तों कि क्या eligibility criteria होता है इस पर्टिकुलर जॉब ओपनिंग में। तो इसमें आपके पास ग्रेजुएट होना चाहिए आपको किसी भी स्पेशलाइजेशन में। फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, वर्क एक्सपीरियंस ज़रूरी नहीं है। तो अगर आपने अभी अभी ग्रेजुएट हुए हो तो आप डेफिनेटली इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। आपके पास कम्युनिकेशन स्किल्स आपके बहुत स्ट्रांग होने चाहिए, बट ठीक है, आपको लोगों से बात अच्छे से करना आना चाहिए, लोगों को कन्विंस अच्छे से करना आना चाहिए, क्योंकि यही आपका जॉब रोल होगा। आप लोगों के जो भी क्वेरीज हैं, जो भी डाउट्स हैं, उनको आप रिजॉल्व कर रहे होंगे और बैंकिंग से रिलेटेड जो भी उनके प्रोडक्ट्स हैं वो आप उनको सेल कर रहे होंगे। तो कम्युनिकेशन स्किल्स, कन्विंसिंग एबिलिटी, ये आपकी बहुत ही स्ट्रांग होनी चाहिए। तो ये कुछ क्राइटेरिया था, ये कुछ क्वालिफिकेशन होने चाहिए आपके पास अगर आपको इस जॉब रोल में अप्लाई करना है। अब देख लेते हैं कि आपको कितनी सैलरी मिल सकती है as a bank teller at HDFC। तो इसमें आपकी सैलरी two lakh seventy five thousand से three lakh fifty thousand per annum vary कर सकती है, डिपेंडिंग अपॉन योर स्किल्स और आप किस तरह से परफॉर्म कर रहे हो।
फिर दोस्तों कुछ कॉमनली आस्क्ड इंटरव्यू क्वेश्चंस होते हैं जो आपसे वो डेफिनेटली पूछ सकते हैं अगर आप इस जॉब इंटरव्यू में जाओगे तो ये बेसिकली थ्री टाइप्स के क्वेश्चंस होते हैं। नंबर वन टाइप होता है आपका सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन, तो इसमें आपसे पूछ लेंगे कि किसी भी बैंक के लिए प्रॉफिट ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है या फिर कस्टमर सेटिस्फैक्शन। फिर आपसे पूछ लेंगे कि, कि आप किसी भी फ्रस्ट्रेटेड कस्टमर, कोई भी एंग्री कस्टमर से कैसे डील करोगे। फिर आपसे पूछ सकते हैं दूसरे कैटेगरी के क्वेश्चन, वो होते हैं HDFC से रिलेटेड। इसमें आपसे पूछेंगे कि आपको HDFC क्यों ज्वाइन करना है, अगर हम आपको कम सैलरी दे रहे हैं और कोई और बैंक ज़्यादा सैलरी दे रहा है तो आप उस बैंक में चले जाओगे क्या, या फिर आपकी प्रोसेस क्या है, आपका माइंडसेट जानने के लिए वो ये क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। फिर आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं बैंकिंग वाले, तो इसमें आपसे पूछ सकते हैं कि बैलेंस शीट क्या होता है और आपको Bank Teller की जॉब क्यों चाहिए, और इस तरह कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अपनी जॉब इंटरव्यू में। अब दोस्तों देखते हैं कि इस जॉब रोल के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हो आप। तो आपको बेसिकली गूगल पर आना है और यहाँ पे सर्च करना है नौकरी डॉट कॉम। नौकरी डॉट कॉम एक वेबसाइट है जहाँ पर जा कर के आप अपने लिए कोई भी Jobs सर्च कर सकते हो और यहाँ पर आप सर्च कर सकते हो HDFC teller. Simply ये सर्च कर दीजिए और क्लिक ऑन सर्च। उसके बाद आप देख सकते हो सारी Jobs जो हैं एज अ टेलर या फिर welcome desk at HDFC Bank limited. तो आप यहाँ पर अपनी लोकेशन देख लीजिए या फिर यहाँ पे फिल्टर्स लगे हुए हैं बहुत सारे, यहाँ पे फिल्टर्स में आप सिलेक्ट कर लीजिए कौन सी लोकेशन में हैं आप सिचुएटेड, और इस तरह से आप इस जॉब रोल के लिए अप्लाई कर सकते हो। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर मथुरा वाली जॉब है, तो मथुरा वाली जो जॉब है इसमें इसको खोलते हैं। अगर आप मथुरा में हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो simply by clicking register to apply. ये Jobs 100% रियल हैं फ्रॉम HDFC themselves, इसमें कोई भी फेक नहीं है, कंसल्टेंसी ने या फिर कोई किसी और थर्ड पार्टी ने ये जॉब लिस्ट नहीं करी है। This job is directly from HDFC। ठीक है, तो अगर आपको इसमें अप्लाई करना है तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करिए रजिस्टर टू अप्लाई। फिर आप अपना इसमें लॉगिन कर सकते हैं नौकरी डॉट कॉम जो प्लेटफॉर्म है उस पर। फिर आप इस, इसके लिए अपना रिज्यूमे अपलोड कर सकते हैं और इस जॉब रोल के लिए ऐसे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल सी प्रोसेस है इसमें अप्लाई करने के लिए। तो दोस्तों अगर आपको इस जॉब इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना है Bank Teller at HDFC, तो आप Able Jobs app Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस ऐप को डाउनलोड करके जो भी क्वेश्चंस मैंने आपको बताए कि एक Bank Teller में आपको जॉब क्यों चाहिए, आप कितनी सैलरी एक्सपेक्ट करते हो, आपके बारे में बताइए, जो कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो इंटरव्यू में बहुत ही फ्रीक्वेंटली पूछते हैं, इनके लिए आप प्रिपेयर कर सकते हो और अपने जॉब इंटरव्यू में एक्सेल कर सकते हो। और मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। So thank you so much for watching. अगर आपको कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप डेफिनेटली कमेंट्स में लिखिएगा and I will try my best to answer them. Thank you so much and I will see you in the next video.